नमस्कार प्यारे साथियों, मैं निशान सिंह PRATAP CLASSES के यूट्यूब चैनल पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। जैसा कि आप सभी को पता है, अभी हम इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म के ऊपर आपको Reasoning की क्लासें प्रोवाइड करा रहे हैं, जिसके अंदर हमने आपको आज तक चार या पांच टॉपिक कवर करवा दिए थे। हम अपना अगला चैप्टर श्रेणी क्रम कर रहे थे, श्रृंखला। श्रृंखला के अंदर हमने शनिवार को एक क्लास दी थी आपको, जिसके अंदर हमने बेसिक कॉन्सेप्ट आपको बताए थे भी उस सीरीज़ का जो बेसिक कॉन्सेप्ट होते हैं उसको कैसे हल करते हैं। तो देखते हैं सबसे पहले जो उस दिन किया था उसका रिवीजन, उसके बाद में करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो सबसे पहले देख लेना, मैंने आपको कुछ महत्वपूर्ण बातें बताई थी श्रृंखला से रिगार्डिंग। पहली बात तो मैंने आपको बताया था भी आपको अगर कोई भी क्वेश्चन आ जाए श्रृंखला के ऊपर तो आपको सबसे पहले चेक किससे करना है, सबसे पहले आप चेक करोगे अभाज्य संख्या से। अभाज्य संख्या मैंने आपको पांच चीजें लिखवाई थी। एक तो लिखाई थी अभाज्य संख्या से आप क्वेश्चन चेक करोगे। अभाज्य संख्या की परिभाषा मैंने आपको बताई थी, वह संख्या जो खुद से या एक से कटे वो अभाज्य संख्या होती है, ठीक है। दो नंबर पे मैंने आपको लिखाया था वर्ग से, एक से लेके तीस तक वर्ग भी लिखाए थे, आप वर्ग से चेक कर सकते हो क्वेश्चन को। तीन नंबर लिखाया था मैंने आपको घन से, जिसको क्यूब बोलते हैं। चार नंबर मैंने आपको लिखाया था सम या विषम संख्या से, सम विषम से। और पांच नंबर मैंने आपको चीज लिखाई थी, वो लिखाई थी मैथ के चिन्ह, चिन्ह लिखाए थे ना, प्लस माइनस गुणा और भाग के, ये पांच चार मैंने आपको चिन्ह लिखाए थे। यानी अगर पेपर के अंदर कोई भी श्रृंखला से रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन आता है तो आप सबसे पहले किसको चेक करोगे, आप अभाज्य संख्या को चेक करोगे भी क्वेश्चन अभाज्य संख्या से हो रहा है या नहीं हो रहा। अगर क्वेश्चन अभाज्य संख्या से नहीं हो रहा तो आपको दूसरा जो मैटर अपनाना होगा वो होगा वर्ग का, आप वर्ग से चेक करोगे। तीसरा आप चेक करोगे घन से, चौथा आप चेक करोगे सम या विषम संख्या से क्वेश्चन नहीं हो रहा। अगर इन चारों से नहीं हो रहा तो फिर क्वेश्चन किससे होगा, चिन्ह से, यानी प्लस माइनस गुणा और भाग के जो चिन्ह होते हैं, मैथमेटिक्स निशान बोलते हैं इनको, उन निशानों से फिर वो क्वेश्चन जरूर हल होगा। ये तो थी बेसिक बेसिक बातें। अगर आपको ये चैप्टर बिल्कुल अच्छी तरह से क्लियर करना है तो आपको मैंने उस दिन भी बताया था, एक से लेके एक से लेके तीस तक तो आपको वर्ग याद होने चाहिए जो मैंने आपको लिखवाए थे, और एक से लेके बीस तक, एक टू ट्वेंटी, वन टू ट्वेंटी, एक से लेके बीस तक आपको घन याद होनी चाहिए, ठीक है। अगर आप इस चैप्टर को अच्छे से करना चाहते हो तो आप किसी भी कंपटीशन के अंदर बैठ जाना जहां पे Reasoning आपको पूरी की पूरी Reasoning दे रखी है ना, इस चैप्टर से लगभग पूरी Reasoning का तीस परसेंट प्रश्न पूछा जाता है, तीस परसेंट इस चैप्टर से पूछा जाता है। तो इस चैप्टर को हल्के में बिल्कुल मत लीजिएगा, अच्छे से पढ़ लेना। तो आइए चलिए देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कुछ इंपॉर्टेंट इसकी टाइप देख लेना।
फर्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है? फर्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है जो संबंध 20 का 480 के साथ है वही संबंध 25 का किसके साथ होगा। हमें ये बताना है जो संबंध 20 का 480 के साथ है, जो संबंध देख लेना यहाँ पे लिखा हुआ है 20 अनुपात 480 समानुपात 25, आगे क्वेश्चन मार्क का निशान दे रखा है, तो हमको ये पहचान करनी है भी क्वेश्चन मार्क के स्थान पे इन चारों में से कौन सा ऑप्शन आएगा। हमें ये चेक करना है भी क्वेश्चन मार्क के स्थान पे इन चारों में से कौन सा ऑप्शन आएगा। तो देख लेना 20 से 480 पर गया तो देख लेना इसने क्या किया था, 20 के अंदर सबसे पहले इसने प्लस किया 4, तो कितना हो जाएगा 24। फिर 24 इंटू बीस इसने किया, यानी 24 तो ये जो नई संख्या आई और 20 इसने पुराने वाली उठा ली, ये वाली संख्या 24 इंटू बीस किया तो इसने 480 आ गया। ठीक है, यही ये देख लेना जो ट्रिक आपकी पहले पोर्शन के अंदर लगती है वही ट्रिक आपकी दूसरे के अंदर लगनी चाहिए, फिर क्वेश्चन का उत्तर सही होगा। ये बात इसकी इंपॉर्टेंट बात है, याद रख लेना। देख लेना यहाँ पे 20 के अंदर 4 प्लस किया था तो यहाँ पे 25 के अंदर 4 प्लस करेंगे तो नई संख्या कितनी आ जाएगी, उनतीस आ जाएगी। और पुरानी संख्या क्या है हमारी, पुरानी संख्या है 25। जब उनतीस और 25 का हम मल्टीप्लाई करेंगे तो उनतीस और 25 का मल्टीप्लाई करने पर हमें उत्तर प्राप्त होगा 725, जो कि ऑप्शन के अंदर दे रखा है। तो क्वेश्चन मार्क के स्थान पर कौन सी संख्या आ जाएगी, 725। ठीक है, ये देख लेना जो संबंध 20 का 480 के साथ है वही संबंध 25 का 725 के साथ होगा। दोनों पे या तीनों पे, यहाँ पे कितने भी दे सकता है, यहाँ पे समानुपात का निशान लगा के वो आगे भी कुछ दे सकता था। ठीक है, जैसे उदाहरण के लिए आगे भी कुछ दे सकता था, तो जो ट्रिक इस पे फॉलो हो रही है वही इस पे होनी चाहिए, सेम ट्रिक। अगर ट्रिक अलग है तो आपका उत्तर गलत होगा। इसके बाद में करते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, देख लेना क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्या बोल रहा है। जो संबंध 16 का 120 के साथ है वही संबंध 18 का किसके साथ होगा। यह है क्वेश्चन नंबर हमारा नेक्स्ट। जो संबंध 16 का 120 के साथ है वही संबंध 18 का किसके साथ होगा, ये हमारा क्वेश्चन है। तो देख लेना 16 से 120 पर जाएंगे तो सबसे पहले क्या दिमाग के अंदर आता है, अभाज्य संख्या। तो 16 तो अभाज्य संख्या नहीं है, ना 18 ना 120 और ना ही यहाँ पे आने वाली संख्या होगी वो अभाज्य संख्या होगी। तो ये तो इसका उत्तर नहीं हो सकता। तो फिर इसका उत्तर क्या होगा, वर्ग से चेक करेंगे 16 4 का वर्ग होता है लेकिन 18 किसी का नहीं होता। फिर घन से चेक करेंगे 16 तो किसी का घन नहीं होता। फिर उसके बाद में सम विषम से चेक करेंगे तो सारी संख्याएं सम है, ठीक है, तो सम से भी नहीं होगा। फिर उसके बाद में एक ही चिन्ह बचता जो है मैं उसका मैथमेटिक चिन्ह की। तो देख लेना सबसे पहले 16 के अंदर इसने 2 का भाग दिया तो कितना आ जाएगा 8। 8 इंटू सोलह किया इसने, नई संख्या तो हमारी आ गई 8, तो पुरानी संख्या थी 16, 8 इंटू सोलह किया तो कितना आ जाएगा सोलह आठ ही एक सौ अट्ठाईस। फिर इसने माइनस का जो नई संख्या आई थी उसे ही माइनस कर दिया तो कितना आ जाएगा हमारा 120, ये पड़ा 120।
ऐसे ही आया। अगर यही ट्रिक इधर लग रही है तो तो आपका उत्तर ये सही है। तो देख लेना 18 के अंदर दो का भाग देंगे तो नई संख्या हमें कितनी प्राप्त होगी, नौ। नौ प्राप्त होगी। तो सबसे पहले पुरानी संख्या कितनी है, 18 है, और नई संख्या कितनी है, नई संख्या है नौ। तो 18 नीमा कितने होते हैं, 18 नीमा होते हैं एक सौ बासठ। कितने होते हैं, एक सौ बासठ। एक सौ बासठ तो यहाँ तक देख लेना, यहाँ पे एक सौ अट्ठाईस आ रहा है, यहाँ पे एक सौ बासठ आ रहा है, तो इसने माइनस का आठ किया था जो नई संख्या आई थी। हमारी नई संख्या क्या आ रही है, हमारी नई संख्या नौ आ रही है, तो हम माइनस का नौ कर देंगे। एक सौ बासठ में से नौ माइनस करेंगे तो वन फिफ्टी थ्री इसका उत्तर हो जाएगा। यानी क्वेश्चन मार्क के स्थान पर कौन सी संख्या आ जाएगी, एक सौ तिरपन, जो कि ऑप्शन के अंदर दे रखी है। ठीक है, उम्मीद करता हूं आपको क्वेश्चन समझ में आ रहे होंगे। अगर समझ में आ रहे हैं तो क्लास को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो इसके साथ इसके बाद में देख लेना क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, ये देख लेना बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है ये। जो संबंध 16 का दो सौ छप्पन के साथ है वही संबंध 21 का किसके साथ होगा। मैंने आपको क्या बोला था, अगर ये चैप्टर आपको करना है तो आपको एक से लेके 30 तक आपको वर्ग याद होने चाहिए, और एक से लेके आपको 20 तक क्या याद होनी चाहिए, घन याद होनी चाहिए। ये देख लेना, अगर आपको वर्ग याद है तो आप इस क्वेश्चन को देखते ही टिक कर दोगे। 16 का वर्ग क्या होता है, दो सौ छप्पन, सोलह इंटू सोलह यानी सोलह की पावर दो करेंगे तो दो सौ छप्पन आएगा, वही इक्कीस की पावर दो करेंगे तो चार सौ इकतालीस आएगा, यानी इक्कीस गुणा के अंदर इक्कीस चार सौ इकतालीस, ऑप्शन नंबर वन। ठीक है, इसके बाद में करते हैं question number next. Question number next हमारा क्या बोल रहा है, देख लेना। सतहत्तर का, पहले तो इस क्वेश्चनों के अंदर तो देख लेना छोटी संख्या आगे दी दी थी, बड़ी संख्या बाद में, यानी छोटी का संबंध बाद वाली संख्या के साथ था, तो इसके अंदर इसने बड़ी संख्या पहले दे दी, छोटी बाद में दे दी। तो देख लेना सतहत्तर से ग्यारह कैसे आया, क्या आया, सतहत्तर से ग्यारह कैसे आया, तो देख लेना सतहत्तर के अंदर हम किसका भाग देंगे भी ग्यारह आ जाएगा। सतहत्तर के अंदर हम किसका भाग देंगे तो ग्यारह साते सतहत्तर, सात का भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, सात का भाग देंगे तो ग्यारह आ जाएगा। अगर सात का भाग इधर देंगे तो कौन सी संख्या आ जाएगी, देख लेना सात का भाग इसके अंदर देंगे तो कौन सी संख्या आ जाएगी, 259 के अंदर सात का भाग देंगे तो सात ये कितने होते हैं, सात ये होते हैं इक्कीस, ऊपर से चार उतारा, और सत्तू सत्तू कितने होते हैं, उनचास। ठीक है, तो कितना उत्तर आ रहा है, सैंतीस। यहाँ पे क्वेश्चन मार्क के स्थान पे कौन सी संख्या आ जाएगी, सैंतीस आ जाएगी। यानी इसने सतहत्तर के अंदर भी सात का भाग दिया, 259 के अंदर भी इसने क्या किया, सात का भाग दिया। इसके बाद में देखते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। तो ये देख लेना क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट हमारा क्या बोल रहा है, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट हमारा बोल रहा है पंद्रह का जो संबंध 231 के साथ है वही संबंध सोलह का किसके साथ होगा? पंद्रह का जो संबंध दो सौ इकतीस के साथ है। तो अभी अभी मैंने आपको बताया था, सबसे पहले आप अभाज्य से चेक करोगे, अभाज्य संख्या तो पंद्रह तो अभाज्य नहीं है, ना ही सोलह अभाज्य है, क्योंकि पंद्रह पाँच तीन पंद्रह होते हैं और आठ दूनी सोलह होते हैं, तो ये तो संख्या सभी पहाड़ों से कट रही है लगभग लगभग। तो इसके बाद में सबसे पहले क्या चेक करेंगे, वर्ग चेक करेंगे। तो पंद्रह का वर्ग कितना होता है, पंद्रह का वर्ग होता है दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस प्लस का इसने छह किया तो कितना आ जाएगा दो सौ इकतीस, जो कि ये पड़ा। इसके बाद में सोलह का वर्ग करेंगे तो मैंने अभी अभी आपको बताया था छप्पन आएगा, दो सौ छप्पन प्लस के अंदर छह करेंगे तो कितना आ जाएगा दो सौ बासठ। क्वेश्चन मार्क के स्थान पे कौन सी संख्या आ जाएगी दो सौ बासठ, जो कि ये पड़ी। ठीक है, इसके बाद में करते हैं question number next. Question number next हमारा क्या कह रहा है, यानी आठ का जो संबंध सत्तर के साथ है वही संबंध सत्यासी का किसके साथ होगा, आपको ये बताना है। तो देख लेना पीछे सेम सेम टू सेम ऐसा क्वेश्चन करके आए हैं, ये देख लेना, आगे बड़ी संख्या बाद में छोटी संख्या। तो सत्तर का जो संबंध आठ के साथ है हमें ये बताना है वही संबंध सत्तासी का किसके साथ होगा। तो देख लेना सबसे पहले अभाज्य संख्या चेक करेंगे तो सत्तर भी अभाज्य नहीं है क्योंकि सात से भी कट रही है, ये सत्तर से भी कट रही है, एक से भी कट रही है, तो ये तो अभाज्य संख्या नहीं है। इसके बाद में आठ चेक करेंगे, आठ भी अभाज्य संख्या नहीं है, तो दूसरा फॉर्मूला क्या होता है, वर्ग का फॉर्मूला होता है। तो सबसे पहले आठ का वर्ग करेंगे, आठ का वर्ग कितना होता है, अठू अठू चौसठ, कितना होता है अठू अठू चौसठ होता है। चौसठ के अंदर इसने कितना प्लस किया, चौसठ के अंदर इसने प्लस किया छह, तो कितना आ जाएगा हमारा सत्तर आ जाएगा। यानी आठ से इसने पहले तो आठ का वर्ग किया, उसके बाद में प्लस छह कर दिया तो सत्तर आ रहा है। यही देख लेना सत्तासी किसके वर्ग के पास की संख्या है, हमें ये बताना है। सत्तासी किसके वर्ग के पास की संख्या है, तो हमें सबको पता है अभी आठ का वर्ग तो होता है चौसठ, ठीक है, नौ का वर्ग कितना होता है इक्यासी, नौ का वर्ग कितना होता है इक्यासी होता है। तो सबसे पहले देख लेना नौ का वर्ग करेंगे, नौ का वर्ग किया तो कितना आ गया, नौ का वर्ग किया तो इक्यासी आ गया, इक्यासी के अंदर हम छह प्लस करेंगे तो कितना आ रहा है एटी सेवन आ रहा है। तो ये पड़ा एटी सेवन और क्वेश्चन मार्क के स्थान पे कौन सी संख्या आ जाएगी, नौ संख्या आ जाएगी। ठीक है, ये देख लेना जो संबंध इधर आ रहा है वही संबंध इधर आना चाहिए। सबसे पहले इसने आठ का वर्ग किया चौसठ आया, चौसठ के अंदर इसने छह प्लस किया तो सत्तर आ गया। और इधर भी देख लेना सत्तासी किसके वर्ग के पास है, तो हमने चेक किया नौ के वर्ग के पास है, तो नौ का वर्ग चेक करके देखा नौ का वर्ग आ रहा है इक्यासी, इक्यासी के अंदर छह प्लस किया तो सत्तासी आ रहा था, मतलब क्वेश्चन मार्क के स्थान पे हमारी कौन सी संख्या आएगी, कौन नौ संख्या आएगी। इसके बाद में करते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। तो ये देख लेना इसके अंदर ये क्या होगा, देख लेना कौन सा क्वेश्चन है ये, चार का जो संबंध चौसठ के साथ है वही संबंध छह का क्वेश्चन मार्क के स्थान पे जो संख्या आएगी उसके साथ होना चाहिए, और वही संबंध पांच का सौ के साथ होना चाहिए। तो सबसे पहले इसने देख लेना क्या किया था, सबसे पहले इसने क्या, कैसे इसको किया है, तो देख लेना चौंसठ का एक तो देख लेना चौंसठ का, अगर सबसे पहले हम अभाज्य संख्या चेक करते हैं तो चार अभाज्य नहीं है, ना ही छह और ना ही पांच तो अभाज्य है। चलो इसके बाद में वर्ग चेक करते हैं, तो चार का वर्ग कितना होता है, चार का वर्ग होता है सोलह, तो सोलह इंटू चार करेंगे तो सोलह चौके कितने आ जाएंगे, चौंसठ। लेकिन ये ट्रिक इधर नहीं लग रही, पांच का वर्ग कितना होता है, पच्चीस होता है, तो पच्चीस इंटू पांच करेंगे तो पच्चीस पांच एक सौ पच्चीस आ रहा है, यहाँ पे सौ आ रहा है। तो ये ट्रिक तो हमारी गलत होगी ना, क्योंकि यहाँ पे अगर एक सौ पच्चीस होता फिर तो ये वाली ट्रिक लग जाती, लेकिन यहाँ पे सौ आ रहा है तो हम दूसरी ट्रिक की तरफ जाएंगे। दूसरी ट्रिक हमारी क्या बोल रही है, दूसरी ट्रिक देख लेना इसने क्या किया है, सबसे पहले सोलह, सबसे चार का वर्ग किया इसने, चार का वर्ग कितना आ रहा है, चार का वर्ग आ रहा है सोलह, सोलह के अंदर इसने चार का गुणा किया तो कितना आ जाएगा, चार का गुणा करने पर कितना आ गया, चौंसठ आ गया। वही देख लेना, सबसे पहले इसने पांच के अंदर कितना किया, चार का गुणा किया, पांच के अंदर चार का गुणा किया तो कितना आ जाएगा, बीस आ जाएगा। नई संख्या हमारी कितना आ गई, नई संख्या बीस आ गई, और नई संख्या के अंदर इसने पांच का गुणा किया तो बीस पांचे कितना आ जाएगा, बीस पांचे सौ आ जाएगा। और इसके बाद में सबसे पहले इसने क्या किया, छह के अंदर चार का गुणा किया तो कितना आ जाएगा, छह चौके चौबीस आ जाएगा ना। इसके बाद में चौबीस के अंदर जब हम चार का गुणा करेंगे तो नई संख्या कौन सी आ जाएगी, चौबीस, सॉरी चौबीस के अंदर छह का गुणा करेंगे तो नई संख्या कौन सी आ जाएगी, चौबीस छक्के एक सौ चौवालीस। तो क्वेश्चन मार्क के स्थान पे कौन सी संख्या आ जाएगी, एक सौ चौवालीस। ये देख लेना, तीनों के अंदर एक ही ट्रिक लग रही है, जो छोटी संख्या है उसके अंदर इसने चार का गुणा किया और जो नई संख्या आ रही है उसको पुरानी संख्या के साथ गुणा किया। ये देख लेना, यहाँ पे चार का चार के साथ मल्टीप्लाई किया तो सोलह आ गया, सोलह चौके चौंसठ हो रहे हैं। यहाँ पे पांच के साथ चार का गुणा किया तो पांच चौके बीस आ गया, फिर बीस का पांच के साथ गुणा किया तो बीस पांच सौ, और यहाँ पे छह संख्या पुरानी दे रखी थी, छह के साथ चार का गुणा किया तो कितना आ गया, चौबीस आ गया, चौबीस के साथ फिर जो पुरानी संख्या दे रखी थी उसका गुणा किया तो कितना आ रहा है, एक सौ चौवालीस, जो कि ऑप्शन के अंदर दे रखा है। इसके बाद में करते हैं question number next. Next number question हमारा क्या बोल रहा है, नेक्स्ट नंबर देख लेना, सात का जो संबंध छत्तीस के साथ है वही संबंध पांच का किसके साथ होगा, आपको ये बताना है। तो सबसे पहले देख लेना, अभाज्य संख्या चेक करेंगे, ये संख्या अभाज्य नहीं आ रही तो अभाज्य संख्या से तो ये क्वेश्चन नहीं होगा। उसके बाद में सीधा चेक करेंगे, देख लेना सात के अंदर सबसे पहले आप प्लस करके देखोगे, उसके बाद में माइनस करके देखोगे, उसके बाद में गुणा करके देखोगे, तो सात के अंदर कितने का गुणा करें भी छत्तीस आ जाएगा। सात के अंदर गुणा करेंगे अपन, सात के अंदर गुणा करेंगे सबसे पहले छह का, सात पंजे पैंतीस होते हैं, अगर पांच का गुणा किया तो कितना आएगा, पैंतीस आएगा। लेकिन अपन ने छह का गुणा किया तो सात छिके कितने आ जाएंगे, सात छिके बयालीस आ जाएंगे, और माइनस का इसने कर दिया छह, बयालीस में से छह जाएंगे तो कितना आ जाएगा, छत्तीस। वही देख लेना, पांच के अंदर हम किसका गुणा करेंगे, पांच के अंदर गुणा यहाँ पे छह का किया तो यहाँ पे भी पांच के अंदर किसका गुणा करेंगे, पांच के अंदर छह का गुणा करेंगे तो पांच छिके कितने हो जाएंगे, तीस। फिर यहाँ पे माइनस का छह किया था तो यहाँ पे भी माइनस का छह करेंगे तो कितना आ जाएगा, चौबीस। तो यहाँ पे नई संख्या कौन सी आ जाएगी? चौबीस, जो कि ऑप्शन के अंदर दे रखी है। इसके बाद में करते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। तो देख लेना, छह का जो संबंध 216 के साथ है वही संबंध आठ का किसके साथ होगा, आपको ये बताना है। तो मैंने आपको क्या बोला था, एक से लेके बीस तक आपको वर्ग याद हो, सॉरी गण याद होने चाहिए। तो ये देख लेना, जब छह गुणा के अंदर छह गुणा के अंदर छह करेंगे तो चीकू में कुछ छत्तीस और छत्तीस चीके दो सौ सोलह, यानी छह की पावर तीन कर रखी है इसने। और वही ट्रिक इधर फॉलो होएगी, आठ गुणा के अंदर आठ गुणा के अंदर आठ, अठू अठू चौसठ, चौसठ आठे पाँच सौ बारह, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा? पाँच सौ बारह, यानी यहाँ पे आठ की पावर तीन कर रखी है, यहाँ पे छह की पावर भी तीन कर रखी है। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, पंद्रह का जो संबंध 210 के साथ है वही संबंध 26 का किसके साथ होगा। तो देख लेना, सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले पंद्रह का क्या चेक करेंगे, पंद्रह को चेक करेंगे, अभाज्य संख्या पंद्रह नहीं है, ना 210 और ना ही 26 है अभाज्य संख्या। तो फिर बारी आती है वर्ग की, पंद्रह की जब पावर दो करेंगे तो कितना आ जाएगा? दो सौ पच्चीस। दो सौ पच्चीस माइनस पंद्रह किया इसने तो कितना आ रहा है? दो सौ दस आ रहा है। यानी जिस संख्या का आप वर्ग कर रहे हो उसी संख्या को माइनस करना है, तो दो सौ दस जो कि यहाँ पे दे रखा है। अगर ये ट्रिक इधर फॉलो होगी तो ऑप्शन के अंदर इसका उत्तर जरूर मिल जाएगा। छब्बीस गुणा के अंदर छब्बीस करेंगे तो कितना आ जाएगा, छब्बीस गुणा के अंदर छब्बीस करेंगे तो छब्बीस इंटू छब्बीस छह सौ छिहत्तर होता है, छह सौ छिहत्तर, छिहत्तर में से इसने माइनस फिर वही संख्या माइनस की तो कितना आ जाएगा? छह सौ पचास, तो जो कि ऑप्शन के अंदर दे रखा है। यानी क्वेश्चन मार्क के स्थान पे कौन सी संख्या आ जाएगी, संख्या आ जाएगी छह सौ पचास। इसके बाद में करते हैं question number next. Next number question हमारा क्या बोल रहा है ये देख लेना। नौ का जो संबंध चौवालीस डबल जीरो एक के साथ है, चौदह का जो संबंध पचपन दो सौ ग्यारह के साथ है, वही संबंध छियालीस पाँच सौ इक्कीस का किस संख्या के साथ होगा, आपको ये बताना है। तो देख लेना, सबसे पहले इसको कैसे करोगे, जब इतनी छोटी संख्या से इतनी बड़ी संख्या आ जाए तो सबसे पहले आपके दिमाग के अंदर एक ही आइडिया आना चाहिए। क्या आइडिया आना चाहिए? अंकों का योग, अंकों का योग। जब छोटी संख्या से बड़ी संख्या आ रही हो ना तो एक ही दिमाग के अंदर आइडिया आना चाहिए, अंकों का योग। तो देख लेना, यहाँ पे अंकों का योग करेंगे, चार और चार आठ और एक नौ, जो कि यहाँ पे दे रखा है, पांच और पांच दस और दो बारह और एक तेरह और एक चौदह, जो कि यहाँ पे दे रखा है, चार और छह दस और पांच पंद्रह और दो सत्रह और एक कितना हो जाएगा? अठारह। कितना हो जाएगा? अठारह, जो कि ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो रहा है।
ठीक है, इसके बाद में देख लेना क्वेश्चन नंबर करते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन हमारा क्या बोल रहा है, नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन हमारा बोल रहा है सात का जो संबंध 345 के साथ है और छह का, चार का जो संबंध छियासठ के साथ है, वही संबंध आपको किसके साथ बताना है, नौ का संबंध किसके साथ होगा, वही संबंध आपको बताना है। तो सबसे पहले देख लेना सात का, ये देख लेना सबसे पहले आप अभाज्य संख्या चेक करोगे तो अभाज्य संख्या 345 नहीं है, क्योंकि इसके अंत के अंदर पांच आ रहा है, पांच जीरो से भी घट रहा है और पांच खुद से भी घट रहा है। और छियासठ भी अभाज्य संख्या नहीं है, क्योंकि ग्यारह छह के छियासठ, सोलह के उसके पहाड़े दूसरे के पहाड़े में भी छियासठ आता है। तो इसके बाद में देख लेना इसको कैसे करेंगे, वर्ग से चेक करेंगे तो सात का वर्ग कितना हो जाएगा, उनचास हो जाएगा, लेकिन ये तो संख्या बहुत बड़ी है। तो फिर मैंने आपको क्या बताया था, अगर वर्ग से भी नहीं हो रहा तो आप घन से चेक करके देखोगे तो सात का जब आप पावर तीन करोगे तो कितना आ जाएगा, सात का पावर तीन करने पर आपको जो संख्या प्राप्त होगी वो संख्या होगी तीन सौ तैंतालीस। प्लस का इसने दो कर दिया तो कितना आ जाएगा, तीन चार और पाँच, तीन सौ पैंतालीस, जो की संख्या ये पड़ी। इसके बाद में देख लेना चार का वर्ग जाओ सॉरी चार का जब आप क्यूब करके देखोगे तो चार गुणा के अंदर चार गुणा के अंदर चार, तो कितना आ जाएगा ये सिक्सटी फोर आ जाएगा। फिर इसने प्लस का दो किया तो कितना आ जाएगा सिक्सटी सिक्स, जो कि ये पड़ा। अभी देख लेना नौ गुणा के अंदर नौ गुणा के अंदर नौ करोगे यानी नौ की पावर तीन करोगे तो कितना आ जाएगा, नौ की पावर तीन करोगे तो सात सौ उनतीस, प्लस का दो करोगे तो कितना आ जाएगा सात सौ इकतीस, जो कि ऑप्शन के अंदर दे रखा है। इसके बाद में देखते हैं question number next. Question number next हमारा क्या बोल रहा है, सात का जो संबंध एक सौ तेरह के साथ है, ग्यारह का वो संबंध किस संख्या के साथ होगा और पंद्रह का जो संबंध चार सौ इक्यासी के साथ है। तो आपको ये वाला क्वेश्चन देख लेना, ये वाला क्वेश्चन कैसे होगा। तो सबसे पहले इसने क्या किया है, सबसे पहले दो गुणी इसने संख्या की है, यानी आठ का आगे वाले के साथ गुणा करके, यानी आठ के सात के बाद में आगे आगे वाली संख्या इसकी क्या हो जाएगी, सात के अंदर इसने प्लस का एक किया तो कितना आ जाएगा, आठ आ जाएगा। यानी आठ और सात को जब इसने गुणा किया तो कितना आ जाएगा, आठ और सात को इसने गुणा किया, यानी आठ का इसने गुणा किया था, किसके साथ इसने गुणा किया होगा, अभी आठ कितने एक सौ तेरह आ जाएगा। तो आठ का इसने सोलह के साथ गुणा किया होगा, आठ सोलह आठ ही एक सौ बारह, सोलह गुणा के अंदर आठ का ही किया होगा तो कितना आएगा एक सौ बारह। फिर इसने प्लस का एक कर दिया तो कितना आ जाएगा एक सौ तेरह। यही ट्रिक अगर पंद्रह के साथ फॉलो होगी, पंद्रह के आगे पंद्रह प्लस का एक करेंगे तो कितना आ जाएगा, पंद्रह प्लस का एक करेंगे तो कितना आ जाएगा सोलह। फिर सोलह का इसने किसके साथ में गुणा किया होगा, सोलह का गुणा किया होगा सोलह की डबल संख्या यानी बत्तीस के साथ, सोलह की डबल संख्या बत्तीस के साथ, बत्तीस इंटू सोलह का जब गुणा करेंगे तो कितना आएगा चार सौ अस्सी। फिर इसने प्लस का एक कर दिया तो यहाँ पे कितना उत्तर आ रहा है चार सौ इक्यासी, जो कि यहाँ पे दे रखा है। इसके बाद में नई संख्या हमें क्या प्राप्त होगी, नई संख्या हमें क्या प्राप्त होगी, नई संख्या हमें कौन सी प्राप्त होगी, सबसे पहले देख लेना। 11 की आगे वाली संख्या क्या हो जाएगी, 11 प्लस का एक करेंगे तो कितना आ जाएगा 12, तो 12 इंटू दो करेंगे तो कितना आ जाएगा 24, यानी 24 का इसने गुणा किसके साथ किया, 24 का गुणा इसने किया 11 के साथ, तो 24 का गुणा 11 के साथ करने पर जो संख्या प्राप्त होगी वो संख्या ही इसका उत्तर होगी। I hope दो सौ छप्पन, दो सौ पैंसठ इसका उत्तर होगा, आप चेक कर लेना। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, सात का जो संबंध तीन सौ पैंतालीस, तीन सौ बयालीस के साथ है वही संबंध नौ का किसके साथ होगा, आपको ये बताना है। सात का जो संबंध तीन सौ बयालीस नहीं होगा, यहाँ पे तीन सौ पैंतालीस होगा, सॉरी चेक कर लेना इसको, तीन सौ सॉरी पैंतालीस होगा, यहाँ पे तीन सौ पैंतालीस होगा, तीन सौ पैंतालीस होगा। सात का जो संबंध तीन सौ पैंतालीस है, नौ का वही संबंध किसके साथ होगा, तो देख लेना आप किसको चेक करोगे। सबसे पहले आप सात की पावर तीन करोगे, तो मैंने अभी अभी आपको ये क्वेश्चन शायद तक दोबारा रिपीट हो रहा है, सात गुणा के अंदर सात गुणा के अंदर सात आएगा तो कितना आ जाएगा तीन सौ तियालीस, तीन सौ तियालीस प्लस का इसने दो कर दिया तो कितना आ जाएगा तीन सौ पैंतालीस। और नौ गुणा के अंदर नौ गुणा के अंदर नौ करोगे, यानी नौ की पावर जब आप तीन करोगे तो कितना आ जाएगा सात सौ उनतीस प्लस का दो करोगे तो कितना आ जाएगा सात सौ इकतीस आ जाएगा। प्लस का दो यहाँ पे करना था, प्लस का दो करेंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन भी सॉरी गलत हो रहा है, प्लस का दो करेंगे तो सात सौ तीस नहीं होगा, सात सौ इकतीस होगा। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर करते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या बोल रहा है, पच्चीस का जो संबंध छह सौ पच्चीस के साथ है, पैंतीस का वो संबंध किसके साथ होगा। तो पच्चीस की जब आपको वर्ग याद होगी तो कितना आ जाएगा, पच्चीस गुणा के अंदर पच्चीस करेंगे तो कितना आ जाएगा छह सौ पच्चीस। और इसके बाद में इस संख्या को चेक करने के बाद में अपन क्या करेंगे, पैंतीस गुणा के अंदर पैंतीस करेंगे तो पैंतीस की वर्ग होती है बारह सौ कुछ होती है, बारह सौ के प्लस प्लस जाएगी, जो कि ऑप्शन के अंदर नहीं है, ऑप्शन के अंदर नहीं है तो फिर इस संख्या के अंदर पच्चीस का गुणा किया तो पैंतीस के अंदर भी हम पच्चीस का गुणा करेंगे। पैंतीस के अंदर पच्चीस का गुणा करने पर जो संख्या हमें प्राप्त होगी वो संख्या ही इसका उत्तर होगा। तो पैंतीस गुणा के अंदर पच्चीस करेंगे, देख लेना तो क्या उत्तर आएगा। सबसे पहले पैंतीस गुणा के अंदर पच्चीस किया तो हमारा उत्तर आ रहा है आठ सौ पचहत्तर। क्या उत्तर आ रहा है? आठ सौ पचहत्तर, जो कि ऑप्शन के अंदर दे रखा है। ठीक है, तो ठीक है दोस्तों, ये थी आपकी आज की क्लास श्रृंखला की। इसी के साथ में श्रृंखला का चैप्टर भी आपका खत्म होता है। मैंने हर प्रकार के आपको क्वेश्चन करवा दिए हैं, वर्ग के भी करवा दिए, चिन्ह के भी करवा दिए हैं, प्लस माइनस जोड़ गुणा भाग के भी सभी के करवा दिए हैं, अभाज्य संख्या से भी रिलेटेड कुछ क्वेश्चन थे वो भी करवा दिए। तो इसके बाद में अपन कल लेके आएंगे नया चैप्टर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।